हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं अभिषेक आनंद। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा income tax return के बारे में। आप में से बहुत सारे लोगों ने कमेंट करके पूछा है income tax return क्या होता है, तो आज पूरा जानकारी मैं आपको यहाँ देने वाला हूँ। Income tax return क्या होता है, क्या लाभ हैं, कौन-कौन से ITR form होते हैं, ठीक है, कैसे भरा जाता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में जो है कंप्लीट मिलने वाला है। तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर आप income tax भरते हो या फिर भरना चाहते हो तो यह पूरा वीडियो देखिए, आपका सारा कन्फ्यूजन डाउट जो है मैं यहाँ पर दूर करने वाला हूँ। देश का जो कानून है उसके अनुसार हर नागरिक को ITR मतलब कि income tax return जो है भरना चाहिए। और आपका जो आमदनी होता है उस पर केंद्र सरकार जो है कर वसूलती है, इसको आयकर कहा जाता है या फिर इसको income tax कहा जाता है। आयकर से जो भी सरकार को कमाई होता है उसका सरकार यूज करती है अपनी गतिविधियों में, और जनता के बहुत सारे भलाई के काम, विकास के काम होते हैं, देश के भी डेवलपमेंट के काम होते हैं, उसमें यह सारा पैसा जो है वहाँ पर सरकार द्वारा जो है यहाँ पर लगाया जाता है। अगर हम लोग एक लाइन में इसको डिफाइन करें तो जो भी हम साल भर में पैसा कमाते हैं तो हमको सरकार को एक तरह से बताना होता है कि भैया हमारे पास जो भी इनकम आ रहा है वो कैसे आया है पूरे साल में। तो एक तरह का ब्यौरा बना के जो है हम अपने जो है गवर्नमेंट को बताते हैं कि हमारे पास जो इनकम आया है वो उसका सोर्स क्या है, स्रोत क्या है, ठीक है। तो पूरी जानकारी जो है हम अपने गवर्नमेंट को जो है यहाँ पर प्रोवाइड करते हैं income tax return के द्वारा। बहुत सारे लोग जो है income tax return या फिर ITR को जानते हैं, लेकिन शॉर्टकट में जानते हैं, पूरा जानकारी जो है उनके पास नहीं होता है, इसलिए आपको पूरा जानकारी होना ज़रूरी है। ITR का फुल फॉर्म होता है income tax return, यानी कि आपका हिंदी में आयकर वाप-, वापसी बोलता है, बोला जाता है आयकर वापसी, और इसको जो है आप आयकर रिटर्न या फिर income tax return भी यहाँ पर कहते हो। Income tax return एक तरह का देखा जाए तो जो है आपका टैक्स होता है दोस्तों, जो आप पैसा कमाते हो उस पर एक जो है आपको एक परसेंटेज जो है गवर्नमेंट को टैक्स के रूप में देना पड़ता है। जो भी आप काम करते हैं, चाहे वो आप नौकरी करिए या फिर आप कोई बिजनेस करते हो या किसी भी प्रोफेशनल में आप होते हैं, तो आपको अपना जो भी आपको इनकम हो रहा है उसका कुछ परसेंटेज जो है जो है income tax के रूप में जो है देना पड़ता है गवर्नमेंट को। Income tax return जो आप भरते हो तो जो आपका फाइनेंशियल ईयर होता है, जिसमें आपने जो भी पैसा कमाया, कहाँ से कमाया, उसका पूरा विवरण होता है, उसका पूरा जानकारी जो होता है वो उसमें आप पूरा डिटेल्स भर के जो है वहाँ पर आपको सबमिट करना होता है। जो भी आपका इनकम टैक्सेबल होता है या फिर जो भी इनकम आपका टैक्स फ्री है, दोनों प्रकार का इंफॉर्मेशन जो है आपको ITR में जो है वहाँ पर दिखाया जाता है, ठीक है। टैक्स फ्री जो आपका इनकम है उस पर आपको कोई टैक्स देने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आपने दे भी दिया है तो फिर आपको वो गवर्नमेंट जो है रिटर्न कर देती है, ठीक है, आपके अकाउंट में वो पैसा वापस आपको मिल जाता है। अगर आप income tax के जो है दायरे में आते हो तो आपको एक फिक्स डेट होता है, उस तक आपको जो उस डेट तक जो है आपको income tax return यहाँ पर जो है फाइल करना होता है। अगर आप फिक्स टाइम के अंदर जो है इनकम टैक्स फाइल नहीं करते हो तो आपको जो है इस पर जो है इंटरेस्ट और पेनाल्टी भी वहाँ पर देना पड़ता है। तो लगभग जो है हर साल जून जुलाई तक इसका डेट रहता है, लेकिन इस बार जहाँ तक मेरा जानकारी है इसका रिटर्न का डेट थोड़ा आगे बढ़ा दिया गया है, क्योंकि कोरोना का जो यह फैला हुआ है बीमारी, इसके चलते थोड़ा सा शायद आगे बढ़ाया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपने टैक्स भर दिया है और और आप income tax के दायरे में नहीं भी आते हो तो आप उसके लिए आपको कोई चिंता की ज़रूरत नहीं है। जब आप income tax return फाइल करते हैं तो जो भी आपने टैक्स पे कर दिया है, ठीक है, गवर्नमेंट को दे दिया है और आप टैक्स देने के दायरे में नहीं हो तो फिर आपको जो पैसा आपने टैक्स दिया वो आप सरकार आपको जो है गवर्नमेंट जो है रिटर्न कर देती है पैसा, उसके लिए आपको दिक्कत की बात नहीं होती है। Income tax return के दोस्तों बहुत सारे फ़ायदे होते हैं जिसके बारे में हम कभी विचार नहीं करते हैं, लेकिन आपको मैं यहाँ पर फ़ायदे थोड़ा सा गिना देता हूँ कि क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है दोस्तों कि आपको बैंक लोन जो है आसानी से यहाँ पर मिल जाता है। अगर आप होम लोन या फिर कार लोन लेना चाह रहे हो किसी बैंक से तो इसके लिए जो है आपको तीन साल का जो है, पिछला तीन साल का जो है income tax return जो है रिसिप्ट भी वहाँ पर आपसे मांगा जाता है बैंक के द्वारा, ठीक है। तो उसको जब बैंक देखती है तो आपका जो है उसको देखने के बाद जो है बैंक आपको लोन देने के लिए भी जो है एग्री हो जाती है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। आराम से जो है आपका Income Tax Return के आधार पर आपको लोन भी बैंक से मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप अपना खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो उसमें भी ITR जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, ठीक है। इसके अलावा जो है किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में कोई पोस्ट पर जॉब करना चाह रहे हो आप, या फिर कोई आप ठेका लेना चाह रहे हो, कोई गवर्नमेंट ठेका लेना चाह रहे हो किसी प्रकार का, तो उसमें भी जो है आपको पिछले पाँच साल का जो है ITR वगैरह दिखाना पड़ सकता है, ठीक है। तो उसमें भी आपको बहुत ज़्यादा ये हेल्प करता है, लाभ देता है। इसके अलावा आपका जो है यहाँ पर आपको visa मिलने भी, भी बहुत आसानी होती है ITR के आधार पर। अगर आप कहीं किस, किसी जगह के लिए जो है visa के लिए अप्लाई करना चाह रहे हो तो आपको उसमें भी तो तीन चार साल का जो है ITR शो करना पड़ता है, दिखाना पड़ता है, तो उसमें आपको visa मिलने में जो है बहुत आसानी मिल जाता है, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको जो बताया कि आपको रिफंड भी मिल जाता है अगर आपने ज़्यादा टैक्स पे कर दिया है, ठीक है, तो आपको जो है ज़्यादा टैक्स जो पे किया है तो बाकी का जो टैक्स ज़्यादा आपने पे किया वो आपको रिफंड कर दिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा। तो एक बहुत बड़ा बेनिफिट है, अगर आप रिटर्न फाइल कर रहे हो तो उससे आपको मिल रहा है, अगर आप नहीं करते तो वो बेनिफिट भी आपको यहाँ पर नहीं मिल पाता है। तो ये सारे फ़ायदे आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। Income tax return भरने के लिए दोस्तों बहुत सारे जो है फॉर्म होते हैं, तो डिपेंड करता है कि आपको कौन सा फॉर्म यहाँ पर फिलअप करना है। जैसे कि आपका जो है income tax return वन हो गया, ITR वन हो गया, तो यह फॉर्म उन लोगों के लिए द्वारा भरा जाता है जिनके जिनके जिन्हें उनकी सैलरी, पेंशन या ब्याज से इनकम वहाँ पर मिलता है, ठीक है। तथा जिस व्यक्ति के पास एक मकान होता है और उसने हाउस लोन वहाँ पर लिया होता है, उन्हें भी जो है यहाँ फॉर्म जो है ITR वन फॉर्म यहाँ पर भरना पड़ता है। इसके अलावा जो आपका income tax टू होता है, ITR टू होता है, यह फॉर्म उन व्यक्तियों और एच यू एफ्स के लिए होता है जिन्हें बिजनेस या प्रोफेशन से हुए प्रॉफिट से आय यहाँ पर नहीं होता है, लेकिन जो ITR वन के अंतर्गत में जो है नहीं जो है आते हैं, ठीक है। यदि आपका इनकम सैलरी, पेंशन या ब्याज के अलावा एक से ज़्यादा घर से आने वाले रेंट से हो रहा है तो आपको ये वाला फॉर्म जो है यहाँ पर ITR टू वाला फॉर्म यहाँ पर भरना होता है। इसके अलावा कैपिटल गेन, डिविडेंड और दूसरे सोर्स जैसे कि लॉटरी से प्राप्त होने वाले जो इनकम के लिए भी जो आपको यह फॉर्म आपको यहाँ पर फिलअप करना होता है। इसके अलावा तीसरा जो फॉर्म होता है ITR थ्री होता है। यह फॉर्म उन लोगों के लिए होता है जो किसी फर्म या बिजनेस में पार्टनर हैं और उनकी आय जो का सोर्स जो सोर्स है वो फर्म से होने वाला प्रॉफिट है, आपका सैलरी है, पेंशन है और अन्य साधनों से होने वाला यहाँ पर इनकम होता है, तो वो आपका ITR थ्री के अंतर्गत वो भर सकते हैं। इसके अलावा आपका ITR फोर है, तो यह फॉर्म उन लोगों के लिए है और एच यू एफ और जो आपके फॉर्म्स के लिए अवेलेबल होते हैं जिनके पास एक से ज़्यादा हाउस प्रॉपर्टी हो, खेती से आपका पाँच हज़ार से ज़्यादा इनकम यहाँ पर आपको आ रहा हो, तो उसके लिए ITR form यहाँ पर फिलअप करना होता है। जैसे आपका ITR फाइव फॉर्म है, ITR सिक्स है, ITR सेवन फॉर्म है, तो अपने अपने जो है अपने उद्देश्य के अकॉर्डिंग जो है इसका जो है अलग अलग फॉर्म जो है यहाँ पर फिलअप करना होता है ITR के लिए आपको, ठीक है। आपको मैं बता दूं कि इसमें कैसे आपको ITR जो है आपको भरना होता है, रिटर्न कैसे भरना होता है। तो आप गूगल पर लिखिएगा income tax e filing जो है ना, यहाँ पर लिख के इसको ओपन कर लीजिएगा, ठीक है।
ओपन करने के बाद जो है ना, अगर आपको ऑनलाइन भरना है, ठीक है, तो फिर जो है आपको यहाँ पर अपना अकाउंट जो है इस वेबसाइट पर जाके बनाना पड़ेगा, ठीक है। रजिस्टर your self है, आप इसको अपना अकाउंट बनाना पड़ेगा, तब जाके आप ITR भर पाओगे यहाँ पर, ठीक है। तो अगर आप बोलोगे कमेंट करके तो मैं इसका अकाउंट बनाने का सेपरेट वीडियो बना दूंगा, आप अगर कमेंट करके बताओगे, ठीक है। थोड़ा ये लंबा प्रोसेस है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि तुरंत ये बन जाता है, ठीक है, इसके लिए समय चाहिए होता है। तो वीडियो को मैं, मैं लंबा नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है, तो इसके लिए अलग से वीडियो बनाऊँगा अगर आप कॉमेंट करके आप बोलोगे तो। तो मैं आपके ए, ए, यहाँ पर जो है बात करूंगा income tax का जो सीमा होता है ITR लिमिट के बारे में, ठीक है। तो अलग-अलग आय और अलग-अलग जो है एज के हिसाब से ITR जो है उसका सीमा जो है अलग-अलग यहाँ पर होता है। आप थोड़ा सा लिमिट को भी समझ लीजिए। अगर आपका दो लाख पचास हज़ार रुपये से कम जो है आय है तो उसमें कोई आपका टैक्स यहाँ पर नहीं देना होता है। इसके अलावा अलावा जो है एज के अनुसार और अगर इनकम जो है दो से पाँच लाख, अढ़ाई लाख से लेकर जो है पाँच लाख तक जो है अगर आया है तो उस पर जीरो से पाँच परसेंट पाँच परसेंट तक का यहाँ पर टैक्स लग सकता है, ठीक है। इसके अलावा उम्र के हिसाब से पाँच लाख से दस लाख तक का इनकम है तो उसमें आपको बीस परसेंट तक जो है टैक्स लग सकता है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ आपको मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हो जाते हैं इसमें कि आयकर रिटर्न भरने और यहाँ पर टैक्स चुकाना जो है जो है इसमें जो है अंतर होता है। कुछ लोग जो है दोनों को एक समझने लगते हैं, वो चीज़ गलत है। टैक्स रिटर्न भरना अलग चीज़ होता है और टैक्स चुकाना जो है वो अलग चीज़ होता है। ITR और income tax में सबसे पहला अंतर यह है कि अगर कोई व्यक्ति टैक्स फाइल करने के दायरे में नहीं भी आ रहा है तो भी वो जो है आयकर यहाँ रिटर्न को दाखिल कर सकता है। पर दोस्तों नियमित रूप से आयकर रिटर्न दाखिल करने से आपको ही जो है यहाँ पर फ़ायदा होगा। रेगुलर जो है अगर आप ITR भर रहे हो, इसका मतलब है कि आपका जो भी इनकम का प्रूफ है आप अपने पास जो है रख रहे हो, ठीक है। तो आपके पास एक सोर्स होता है कि भाई हमको इनकम कहाँ से आ रहा है, अगर रिटर्न भर रहे हो नियमित रूप से तो ये आपके ही फ़ायदे वाली बात है आपके लिए। तो जितने बार भी आप हर साल रिटर्न भर रहे हो, इसका मतलब कि आप अपने जो है प्रूफ ऑफ इनकम जो है अपने आपके पास जो है अवेलेबल है, कभी भी ज़रूरत पड़ने पर वो आप किसी को भी दिखा सकते हो। और इस प्रूफ के आधार पर जो है आप बहुत सारे बिजनेस लोन ले सकते हो, आप पर्सनल लोन या फिर अपने ज़रूरत के मुताबिक जो भी है आपको क्रेडिट कार्ड लेना है, ठीक है, तो वो भी कर सकते हो। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आपको मिल जाते हैं ITR का जो आप वहाँ पर जो है रिसिप्ट दिखाते हो तो। नियम से जो है हर साल आपको यहाँ पर टैक्स रिटर्न ज़रूर भरना चाहिए। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको income tax return के बारे में पूरा जानकारी दिया, क्या लाभ होता है, कौन-कौन से फॉर्म है, कैसे फिलअप करना है, सब कुछ मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। यहाँ पर आई बटन में income tax रिलेटेड और भी वीडियो के लिंक दूंगा, आप उसको वॉच कीजिएगा और अपना नॉलेज यहाँ पर आप बढ़ा सकते हो।
और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए। कोई क्वेश्चन हो, डाउट हो, एडवाइस हो, कमेंट कीजिए। किसी नए टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो भी कमेंट करें। आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन करें, सारा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप उसको फॉलो करें। आप मुझसे फ़ोन पर अगर कुछ पूछना चाह रहे हो, बात करना चाह रहे हो तो एप्लीकेशन है कॉल मी फॉर एप्लीकेशन, इसको ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से। डायरेक्ट मुझसे आप जो है इस एप्लीकेशन के मदद से बात कर सकते हो। नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए, नोटिफिकेशन बेल को दबा दीजिए ताकि इस तरह के जब भी वीडियो बनाऊं आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप वीडियो को वॉच करके अपना नॉलेज जो है यहाँ पर बढ़ा सको। एक इंपॉर्टेंट बात दोस्तों ये है कि वीडियो जब भी वॉच कीजिए तो आप अपना बहुमूल्य कमेंट ज़रूर कीजिए। आपके कमेंट पढ़कर बहुत हिम्मत मिलता है, मोटिवेशन मिलता है ताकि और भी नए नए वीडियोज़ आगे बनाए जा सके। तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ आप वीडियो के नीचे अपना बहुमूल्य कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो को वॉच करने के लिए आपका धन्यवाद।